वालेकुम students, welcome to another video tutorial of my YouTube channel Medicology। और आज जो है हम लेक्चर नंबर फोर में अपने डिस्कस करने वाले हैं phylum Platyhelminthes. हमारी Kingdom Animilia की जो सीरीज़ चल रही है उसका आज लेक्चर नंबर फोर है। इससे प्रीवियस लेक्चर्स में हमने फाइलम निडेरिया, फाइलम पॉरीफेरा और इंट्रोडक्शन टू Kingdom Animilia को डिस्कस कर लिया है। और अगर आप वीडियो में नए हो, आपने फ़र्स्ट टाइम ये वीडियो देखी है, तो आपको मेरे चैनल पे उस वीडियो मिल जाएगी, पुरानी वीडियो, और डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे भी मैंने तमाम वीडियोस की लिंक रखी है। आई बटन पे मैंने वीडियो की लिंक लगाई हुई है और उसके साथ साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी वीडियो की लिंक ऑलरेडी मौजूद है। आ, अगर आपने करना ये है एज़ यूजुअल, आपने इस वीडियो को, इस वीडियो लेक्चर को एंड तक देखना है, स्टार्ट से एंड तक, और उसके बाद वीडियो को देखने के बाद, टॉपिक समझने के बाद आपने टेस्ट अटैम्प्ट करना है जो कि Facebook page पे होता है हमारे। तो आ, अब हम बिला किसी ताख़ीर के अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं, अपने लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। अगर आपने स्टूडेंट्स अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी के अभी सब्सक्रिप्शन का बटन दबा दो, सही है, क्योंकि सिर्फ इस सीरीज़ के बाद हम और भी आगे वीडियो लेक्चर को कंटिन्यू करेंगे जिसमें हम डिफरेंट टॉपिक्स है, आ, जैसे किंगडम प्लांटी है, बायो एनर्जेटिक्स है और उसके अलावा रिप्रोडक्शन है, ये सारे टॉपिक्स। इसके अलावा हम एक जेनेटिक्स की सीरीज़ स्टार्ट करेंगे और फिर पास्ट पेपर्स की सीरीज़ भी स्टार्ट करेंगे जिसमें आ, सारे आ, वो पेपर सॉल्व करवाए जाएंगे जो एप्टीट्यूड में गुज़िश्ता दस सालों में आ चुके हैं। तो अब हम अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Phylum Platyhelminthes, usually they are called as flat worm, क्योंकि बहुत ज़्यादा फ्लैट होते हैं। किस तरह के फ्लैट स्ट्रक्चर होता है? ये डोर्सो वेंट्रली फ्लैट होते हैं। डोर्सो यानी बैक, वेंट्रल यानी फ्रंट, डोर्सो वेंट्रली फ्लैट होते हैं, सही है, दोनों साइड से फ्लैट होंगे। स्पीशीज़ में अगर हम इसकी क्वांटिटी को देखें, फिफ्टीन थाउजेंड स्पीशीज़ इसकी मौजूद है। जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स इसमें क्या है? आ, अच्छा, एक और बात, इसकी शेप जो है वो प्लेन्यूलर लार्वा से रिजेंबल करती है, तो ये समझा जाता है कि ये किसी सिलेंट्रेटा लाइक वॉर्म से इवॉल्व हुए हैं। अच्छा, अब हम इसकी जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स को पढ़ते हैं। They are soft body, flat और रिबन शेप्ड। फ्लैट और रिबन देखें, यहाँ पर हम देख सकते हैं रिबन शेप है, फ्लैट बॉडी है, फ्लैट शेप है, इसकी वजह से ये क्या कहलाते हैं, फ्लैट वॉर्म कहलाते हैं, सही है। रिजेंबल्स विथ प्लेन्यूला लार्वा। कल की वीडियो में जो हमने पढ़ा था निडेरिया के जो लार्वा थे, प्लेन्यूला लार्वा, उनसे इनका शेप काफ़ी ज़्यादा रिजेंबल करता है। Platyhelminthes is simplest among those organism have head, यानी ऐसे ऑर्गेनिज्म जिनमें हेड डेवलप हो चुका होता है उनमें उनमें सबसे ज़्यादा सिंपलेस्ट ऑर्गेनिज्म प्लेटीहेलमिन्थेस होते हैं।
They have mouth which open into gut but no anus. इन यानी इनमें भी सैक लाइक डाइजेशन होती है, माउथ तो है लेकिन एनस नहीं मौजूद है, यानी इसका मतलब है पॉइंट ऑफ इंजेशन और पॉइंट ऑफ इजेशन सेम है, यानी फूड जहाँ से इंटेक करेंगे फूड की एक्सक्रीशन, फूड अनडाइजेस्टेड फूड की एक्सक्रीशन या इजेशन भी वहीं से होगी, सही है। सैक लाइक डाइजेशन होती है इनमें। दे आर एसिलोमेट, कोई बॉडी कैविटी नहीं होती, एसिलोमेट होते हैं आ, क्योंकि फ्लैट वॉर्म है, सही है, लेयर्स आपस में मैच्ड है, कोई सिलोम का कोई कॉन्सेप्ट इनमें नहीं होता, मीजोडर्म की स्प्लिटिंग नहीं होती इनमें। बायलैटरल सिमेट्रिकल होते हैं, सही है, क्योंकि बायलैटरल सिमेट्रिकल मैंने बताया था, अगर हम उसको मीडियल प्लेन से काटें तो दो लेटरल साइड्स में डिवाइड हो जाएंगे, सिर्फ सिंगल प्लेन यानी लेटरल प्लेन से कट हो सकते हैं और किसी प्लेन से कट होंगे, कट हो जाएंगे लेकिन दो इक्वल हाफ में डिवाइड नहीं होंगे। यानी लाइक दिस, अगर ये हमारे पास लिवर फ्लूक है, अगर मैं इसको यूँ काटूंगा तो ये दो इक्वल हाफ में डिवाइड होगा, लेकिन अगर हम इसको यूँ काटेंगे तो एक हमारे पास डोर्सल साइड आएगा, एक हमारे पास वेंट्रल साइड आएगा, दोनों इक्वल नहीं होंगे, सही है। अच्छा, ट्रिप्लोब्लास्टिक ऑर्गेनाइजेशन होती है with organ and organ system. Triploblastic होंगे यानी एक्टोडर्म, एंडोडर्म और मीजोडर्म, ये तीनों जर्मिनल लेयर इनमें होगी और ऑर्गन और कुछ ऑर्गन सिस्टम भी डेवलप इनमें हो जाते हैं, सही है। सेलेंट्रेटा में पढ़ा था, आ, वो टिश्यू तो डेवलप हो रहे हैं लेकिन उनमें कोई ऑर्गन या ऑर्गन सिस्टम डेवलप नहीं हुआ था। Uh, they have much branched intestine and a network of excretory tubule with large number of ciliated protonephridia. Uh, देखो होता क्या है, इनके जो इंटेस्टीन यानी जो डाइजेस्टिव ट्रैक होता है वो बहुत ज़्यादा ब्रांचिंग होती है इनमें, uh, क्योंकि अगर प्लेनेरिया की स्ट्रक्चर को देखें डोर्सो वेंट्रली ब्रांच होते हैं, यानी लाइक दिस. अगर जो इनमें जो इनका इंटेस्टीन होता है वो बहुत सारे उस पर ब्रांच है, यानी डोर्सल साइड पे भी होते हैं और वेंट्रल साइड पे भी उनकी ओपनिंग होती है, सही है, ताकि जो फूड है वो हर तरफ सर्कुलेट करता रहे। अच्छा, आ, उसमें क्या होता है, एक्सक्रीटरी ट्यूब्यूल होते हैं, इनमें एक्सक्रीशन के लिए ट्यूब्यूल मौजूद है जो बहुत ज़्यादा सीलिएटेड स्ट्रक्चर होते हैं, जिनको हम प्रोटोनेफ्रीडिया कह रहे होते हैं। प्रोटोनेफ्रीडिया इनका एक्सक्रीटरी ऑर्गन है। अब एक्सक्रीशन बेसिकली करने वाला कौन है, एक्सक्रीटरी सेल जो होता है वो कहलाता है flame cell. This is like flame cell because flame cell के अंदर जो सीलिया होता है वो फ्लेम लाइक जिस मूवमेंट परफॉर्म करता है। जैसे हमने कैंडल जलाया, कैंडल को बर्न किया, उसमें जो फ्लेम जल रही होती है उसकी जो मूवमेंट होती है उसकी रिजेम्बलेंस इसके साथ होती है, इसके सीलिया की मूवमेंट के साथ। यहाँ से फूड फ्लो करता है, यहाँ से इनका फ्लूइड फ्लो करता है, जिससे ये सीलिया एक्सक्रीटरी सब्सटेंसेस को एब्जॉर्ब कर लेते हैं, सही है।
अच्छा, फिर उसके बाद नेफ्रीडियोपोर यानी एक्सक्रीटरी ओपनिंग से उस सब्सटेंस को बॉडी से बाहर निकाल लेते हैं, एक्सक्रीट आउट कर देते हैं। खैर ये ये भी टॉपिक हमारा आगे के चैप्टर्स में है कि एक्सक्रीशन कैसे होती है, लेकिन अभी बस इतना जानना था कि एक्सक्रीटरी ऑर्गन इनमें प्रेजेंट होते हैं। अच्छा, रूडिमेंट्री नर्व सिस्टम होता है। Rudimentary nerve system previous lecture में भी बताया था, वो प्रॉपर नर्वस सिस्टम नहीं है, वो किसी ऑर्गन को कंट्रोल नहीं कर रहा, ना कोऑर्डिनेट कर रहा है दूसरे ऑर्गन से। उसका काम सिर्फ ये है कि वो फूड को सेंस करता है, सही है। यानी यूँ समझ लो रूडिमेंट्री नर्वस सिस्टम बिल्कुल लेस या पुअरली डेवलप्ड सिस्टम है, सही है। नो सर्कुलेटरी और रेस्पिरेटरी सिस्टम, कोई सर्कुलेटरी सिस्टम नहीं होता, कोई रेस्पिरेटरी सिस्टम नहीं होता, बिकॉज इनमें भी डायरेक्ट एब्जॉर्प्शन हो रही होती है। सर्कुलेटरी सिस्टम ने क्या करना है, और हमारी बॉडी में अगर हम देखें ऑक्सीजन को लेकर पूरी बॉडी में घूम रहा होता है, ऑक्सीजन आता है हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम में, रेस्पिरेटरी सिस्टम से ब्लड ऑर्गन ऑक्सीजन को पूरी बॉडी में पहुँचाता है और वहाँ से कार्बन डाइऑक्साइड को कलेक्ट करता है। लेकिन इनमें ऐसा नहीं होता है, इनकी बॉडी डायरेक्टली एब्जॉर्ब कर रही होती है एटमॉस्फेयर से जहाँ पर मौजूद होते हैं, सही है। तो उस पर इसके लिए उसको ज़रूरत नहीं पड़ती, किसकी ज़रूरत नहीं पड़ती, रेस्पिरेशन रेस्पिरेटरी सिस्टम की ज़रूरत या सर्कुलेटरी सिस्टम की ज़रूरत नहीं पड़ती, क्योंकि डिफ्यूजन हो रही होती है इनमें। अच्छा, they are most hermaphrodite, mostly hermaphrodite होते हैं with complex life cycle including many larval stage. Hermaphrodite होते हैं यानी uh, एक ही बॉडी में मेल ऑर्गन भी होता है, मेल सेक्स ऑर्गन भी होता है, फीमेल सेक्स ऑर्गन भी होता है, सही है। आ, यानी इनकी बॉडी बाइसेक्सुअल होती है, तो हम इसको कह रहे हैं ये हर्माफ्रोडाइट है, सही है। और आ, इनकी बहुत कॉम्प्लेक्स लाइफ साइकिल होती है, एक के बाद एक लार्वल स्टेज आ रहा होता है, सही है। मोस्टली पैरासाइट होते हैं, ज़्यादातर ये कैसे होते हैं, पैरासाइट होते हैं। मोनोजेनिक, अगर मोनोजेनिक का मतलब है अगर सिंगल होस्ट पे ज़िंदगी गुजारें, एक ही होस्ट है इनका, उसी पे ज़िंदगी गुजारते हैं। डाइजेनिक यानी टू होस्ट, दो होस्ट के ऊपर अपनी ज़िंदगी गुजारते हैं, यानी एक से ज़्यादा होस्ट हो सकते हैं इसके। अगर एक होस्ट नहीं है तो दूसरा होस्ट, दूसरे होस्ट में भी यानी दूसरी स्पीशी में भी अपनी ज़िंदगी गुजार सकते हैं, sometime animal sometime plant, सही है। पैरासाइट का मतलब आई डू होप आपको पता होगा, जो दूसरों से अपनी ग़िज़ा हासिल करता है, अपना फूड हासिल करता है, और जिनसे फूड हासिल कर रहा है उन्हें नुकसान पहुंचाता है। तो जिनका नुकसान हो रहा होता है वो होस्ट कहलाते हैं, और जो नुकसान पहुंचा रहा होता है वो पैरासाइट कहलाता है, सही है। अच्छा, अब हम ज़रा इसकी बॉडी को देख लेते हैं, बॉडी के स्ट्रक्चर को देख लेते हैं। सबसे पहली एग्जांपल यहाँ पे लिए प्लेनेरिया की आ, या ड्यूकेसिया की। वो बेसिकली यहाँ पर डिफरेंट व्यूज़ दिखाए गए हैं, जैसे कि ये हमारे पास वेंट्रल व्यू है, सॉरी ये डोर्सल व्यू है, ये वाला वेंट्रल व्यू है, डोर्सल यानी अगर ये मेरा हाथ है सही है। ये जो है ये हिस्सा, ये डॉर्सल है, ये वेंट्रल है। तो प्लेनेरिया जो है इस तरह से अटैच होता है, डॉर्सल व्यू उसका ऊपर होता है, वेंट्रल व्यू उसकी पॉइंट ऑफ अटैचमेंट भी होता है। तो वेंट्रल व्यू में देखो एडहेसिव जोन होता है, जहाँ पे वो प्लेनेरिया, यहाँ पे वो वॉर्म अटैच होगा, उसकी अटैचमेंट के लिए एडहेसिव जोन होगा उसकी वेंट्रल साइड पे, ताकि वहाँ पे अटैच प्रॉपरली हो सके, सही है। अच्छा, अब अगर इन दोनों को कंपेयर किया जाए, ये लेटरल साइड दिखाई गई है जहाँ पे डॉर्सल और वेंट्रल दोनों को दिखाया गया है। आई मौजूद होता है, basically it is not actual eye, but ये सेंसेशन के लिए मौजूद है, सेंस करने के लिए, फूड को सेंस करने के लिए। ऑरिकल मौजूद है, ऑरिकल का अच्छा यहाँ पे ये हार्ट वाला ऑरिकल नहीं है, ये ऑरिकल का मतलब है एयर लाइक, सही है। ये क्या करता है, आ, ये बेसिकली ये क्या होता है, ये गैंग्लिया होता है, आ, यानी नर, कुछ नर्व्स के गैंग्लियन होते हैं, यानी ये क्या करते हैं, सेंस के लिए स्पेशलाइज सेल होते हैं जिनका बंच वहाँ पे मौजूद होता है, जो कि सेंस करते हैं कि कहाँ पे इनका फूड है, सही है। इनमें सेंस का मतलब ही यही है कि भाई इनको फूड चाहिए और किसी चीज़ के लिए इनमें सेंस सिस्टम नहीं होता, सही है। सिर्फ इनकी मूवमेंट हो या फिर क्या कहते हैं, आ, या फिर कुछ भी, या फिर इनकी सर्चिंग हो, कुछ भी, उनका सेंस पार्ट यही कहलाता है, यही करता है कि उसने फूड को सेंस करना है और इनका कोई मकसद नहीं होता। अच्छा, ये डॉर्सल सरफेस है, ये वेंट्रल सरफेस है। अगर हम यहाँ पर देखें वेंट्रल सरफेस पे, यानी बैक साइड पे देखें, यानी बैक, वैसे वेंट्रल का मतलब फ्रंट साइड है, लेकिन जो पॉइंट ऑफ अटैच है वो वेंट्रल साइड है। अगर हम यहाँ पे देखें तो यहाँ पे गोनोपोर मौजूद है। गोनोपोर क्या होता है, ये रिप्रोडक्टिव पार्ट है। इसने क्या करना है, रिप्रोडक्टिव सेल्स यानी मेल गैमेट और फीमेल गैमेट प्रोड्यूस करना है। माउथ है, माउथ पे एक एवर्टेड फेरिंग्स होता है। जब इनको फूड मिलता है तो बेसिकली तो ये फेरिंग्स अंदर मौजूद होता है, लेकिन जैसे ही इनको फूड मिलता है तो ये फेरिंग्स बॉडी से बाहर आते हैं और फूड को सक करते हैं, इंजेस्ट करते हैं। और फिर एक्सक्रीशन भी यहीं से होती है। यहाँ इसकी जो ओपनिंग होती है कहलाती है ओपनिंग ऑफ फेरिंग्स, सही है बच्चों। I do hope ये प्लेनेरिया का स्ट्रक्चर आपको काफ़ी हद तक अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा, लेकिन आज तो बुक में इसकी कोई एक्सप्लेनेशन नहीं है, सिर्फ डायग्राम बनी है, लेकिन आपको जो मेन मेन चीज़ें हैं वो पता होना चाहिए। अच्छा, अब आते हैं टीनिया सैजिनेटा की तरफ, यानी टेपवॉर्म की तरफ। अगर हम इसकी स्ट्रक्चर को देखें, देखो एक एंड थोड़ा वाइड है, एक एंड थोड़ा थिन है। अगर हम इसको देखें तो यहाँ पर इसके हेड होता है, हेड कहलाता है, स्कॉलेक्स कहलाता है, जहाँ पे सकर मौजूद होता है ताकि वो वहाँ से फूड को सक कर सके। फिर हेड से नीचे वाला जो रीजन है वो नेक कहलाता है, सही है। अच्छा, अब क्या होता है, आ, ये लेबलिंग थोड़ी गलत हो गई।
जहाँ जहाँ पे इसकी सेगमेंटेशन होती है, मतलब जहाँ, अ, इसकी बहुत सारे सेगमेंट्स मौजूद है, जहाँ जहाँ पे सेगमेंटेशन होती है वहाँ वहाँ पे होता है वो कहलाता है प्रोग्लॉटिड्स। प्रोग्लॉटिड्स में रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स होते हैं, यानी जहाँ पर एक कंप्लीट रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है वहाँ पे सेगमेंटेशन है, वहाँ पे पूरा एनिमल, अ, पूरे एनिमल की एक सेगमेंट, एक सेगमेंट पूरा कंप्लीट हो रहा है, तो वो कहलाता है प्रोग्लॉटिड। इमेच्योर का मतलब ये है कि अभी ये पार्ट रिप्रोडक्टिव सेल्स प्रोड्यूस करने के काबिल नहीं हुआ, सही है, रिप्रोडक्टिव सेल प्रोड्यूस करने के काबिल नहीं हुआ। जैसे जैसे इसमें ग्रोथ होती है ये इमेच्योर प्रोग्लॉटिड्स क्या बन जाता है, मैच्योर प्रोग्लॉटिड्स। अब ये, आ, और ये प्रोड्यूस करने के एग सेल और स्पर्म सेल प्रोड्यूस करने के काबिल हो गया। और जब प्रोड्यूस हो जाते हैं, इनमें बहुत सारे एग सेल स्टोर्ड होते हैं, तो वो कहलाता है ग्रेविड प्रोग्लॉटिड्स, सही है। मैच्योर आपको काबिल हो चुका, उसमें इतनी अहलियत आ चुकी है कि वो, आ, एग सेल प्रोड्यूस कर सकता है, और जब वो प्रोड्यूस कर लेता है उसमें एग सेल स्टोर्ड हो जाते हैं, तो वो कहलाता है ग्रेविड प्रोग्लॉटिड। इमेच्योर, प्रोग्लॉटिड तो है, वहाँ पर रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है, लेकिन वो अभी, आ, गैमेट्स प्रोड्यूस करने के काबिल नहीं हुआ, सही। ये चीज़ें याद रखना, बुक में ये चीज़ें गिवन नहीं है, हाँ, लेकिन बुक में मेंशन ज़रूर है, सही है। अच्छा, अब हम आते हैं ज़रा लिवर फ्लूक की तरफ। लिवर फ्लूक का, आ, क्यों कहा जाता है? क्योंकि शीप के लिवर्स में रह रहा होता है। आ, अच्छा, अब इसमें होता क्या है, इसकी अगर स्ट्रक्चर देखें, फ्लूक लाइक स्ट्रक्चर है इसकी, होगा क्या, माउथ प्रेजेंट है, सही है, और माउथ से ही नीचे इस पर गोनोपोर प्रेजेंट होता है। ये वाला पार्ट गोनोपोर रिप्रोड्यूस है, रिप्रोडक्टिव सेल प्रोड्यूस कर रहा होता है। उसके नीचे एसिटाब्यूलम प्रोड्यूस होता है जो कि सकर है, ये फूड को यहाँ से सक कर रहा होता है, एक्सपेंडेड पार्ट होता है, और नीचे एक्सक्रीटरी पोर होता है, यानी एक्सक्रीशन, पॉइंट ऑफ एक्सक्रीशन यहाँ से निकल रहा होता है। अच्छा, एक बात में स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं कि भाई पॉइंट ऑफ एक्सक्रीशन है, अभी आपने कहा कि सैक लाइक डाइजेशन होती है बेटे, तो ये एक्सक्रीशन है, सही है। आ, सैक लाइक मैं कह रहा हूँ, सैक लाइक डाइजेशन में इजेशन और इंजेशन सेम पॉइंट पे होती है, एक्सक्रीशन इज़ समथिंग एल्स, समझ में आ रही बात? यानी आ, जो वेस्ट मटेरियल है बॉडी का उसको बॉडी से बाहर निकालना वो एक्सक्रीशन है, वो एक्सक्रीटरी पोर के ज़रिए से होता है, और जो अनडाइजेस्टेड फूड पार्टिकल है उसको बॉडी से बाहर निकालना वो इजेशन होता है, सही है। यानी जो आप स्टूल पास कर रहे होते हो वो इजेशन है, और जो यूरिन पास कर रहे होते हो वो एक्सक्रीशन है या यूरिनेशन है। समझ में आ रही है बात? अच्छा, तो आई डू होप यहाँ तक की बात आपको समझ में आ गई होगी। अब हम आगे बढ़ते हैं कि parasitic adaptation पढ़नी है प्लेटीहेलमिन्थेस की, और उसके बाद इसकी क्लासिफिकेशन पढ़नी है। अच्छा स्टूडेंट्स, अब हम पढ़ने वाले हैं parasitic adaptation. क्या क्या parasitic adaptation होती है इसमें? Their body thick, Protects them against host defence. इनकी बॉडी काफ़ी थिक होती है जो कि होस्ट के डिफेंस से इनको प्रोटेक्ट करती है, सही है, क्योंकि कोई कैविटी भी एक तो नहीं होती और एंडोडर्म, एक्टोडर्म, मीजोडर्म होती है, जिन इस लेयर की वजह से बॉडी काफ़ी थिक होती है। The spine, sucker and hook develop for attachment. अच्छा, स्पाइंस है, सकर है और हुक डेवलप हो जाती है फॉर अटैचमेंट के लिए and replace by locomotory organ as it is not needed. यानी जो पैरासिटिक प्लेटीहेलमिन्थेस होते हैं ना, तो उनमें लोकोमोटरी ऑर्गन ख़त्म हो जाता है और वो रिप्लेस हो जाता है स्पाइन से, सकर से और हुक से, ताकि क्योंकि वो जहाँ पे पैरासाइट होंगे अपने होस्ट के सेल में, होस्ट की बॉडी में अटैच रहेंगे, उनको जब वो अटैच रहेंगे उनको वहीं पे फूड मिलेगा, तो उनको मूव करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, क्योंकि लोकोमोशन की कोई ज़रूरत नहीं है, बिकॉज अब तो उनको वो अपनी जगह पे सही है। तो जो पैरासाइट्स होते हैं उनमें लोकोमोशन नहीं हो रही होती है, लोकोमोटरी ऑर्गन ख़त्म हो चुका होता है, ख़ास तौर पे जो एंडो पैरासाइट्स होते हैं। अच्छा, alimentary canal is reduced even absent as in Taenia Taenia saginata. यानी एलिमेंट्री कैनाल जो होता है वो रिड्यूस हो जाता है, डाइजेस्टिव सिस्टम जो एलिमेंट्री कैनाल है वो रिड्यूस इवन के ख़त्म भी हो जाता है। वजह क्या है इसकी? वजह बच्चों ये, क्योंकि जब वो पैरासाइट है वो होस्ट के सिस्टम में मौजूद है, उसके पास फूड ही फूड है, तो डाइजेस्ट एलिमेंट्री कैनाल में बेसिकली क्या होता है, थोड़ी सी स्टोरेज होती है, स्टोर करने के लिए भी यूज़ हो रहा होता है और एक्स वाई जेड। तो वो एक तो फूड डायरेक्टली सक कर रहा है, डायरेक्टली इनटेक कर रहा है, तो जब वो डायरेक्टली इनटेक करता है उसके पास अबंडेंस होती है फूड की, फूड की अवेलेबिलिटी बहुत ज़्यादा होती है, तो एलिमेंट्री कैनाल उसका रिड्यूस हो जाता है, सही है। और इवन एक एग्जांपल ऐसी भी है टीनिया सेजिनेटा, जिसमें होते ही नहीं है alimentary canal. Neurosensory organs are not much developed. जैसे पहले ही बताया था रूडिमेंट्री नर्वस सिस्टम होता है, सिर्फ स्मॉल सेंसेशन के लिए आ, इनके अंदर रूडिमेंट्री नर्वस सिस्टम होता है, वरना नर्वस सिस्टम इनमें बिल्कुल लेस या पुअरली डेवलप्ड होता है। Well developed reproductive system with high fertility rate, बहुत ज़्यादा रिप्रोडक्टिव सिस्टम इनका बहुत ज़्यादा वेल डेवलप्ड होता है और फर्टिलिटी रेट बहुत ज़्यादा होती है, ताकि ये अपने होस्ट सेल में अपने आप को तेज़ी के साथ डिवाइड कर सके और फिर रिप्रोडक्शन इनमें फास्ट होती है ताकि ऑर्गेनिज्म ज़्यादा प्रोड्यूस हो सके, जिससे हो सकते हो, होता क्या है, होस्ट का डिफेंस सिस्टम और इनका रिप्रोडक्टिव सिस्टम, क्योंकि होस्ट डिफेंस करता है और ये प्रोडक्शन करके अपनी तादाद बढ़ाते रहते हैं, सही है, तो ये उसको ओवरकम कर सकते हैं। क्लासिफिकेशन इसकी क्या है? Classification on the basis of their mode of living, यानी पैरासाइट है, कहाँ के पैरासाइट है या नहीं है, उस बिहाफ पे इसकी क्लासिफिकेशन की गई है। सबसे पहली क्लास है टर्बिलेरिया, इसका मतलब है सिंगल या सॉरी लिटिल स्टिंग, ये फ्री लिविंग होते हैं, ये पैरासाइट नहीं होते। जैसे एग्जांपल है डुगेजिया यानी प्लेनेरिया, सही है, फ्री लिविंग होते हैं, ये पैरासाइट नहीं होते। अच्छा, ट्रेमेटोडा कैविटी ऑफ सकर, यानी या होल कह लो या कैविटी कह लो सकर की, ये बेसिकली ये एक्टो या एंडो पैरासाइट्स होते हैं। इसकी एग्जांपल है फैसिकोला हेपेटिका, यानी लिवर फ्लूक इसकी एग्जांपल है, सही है। कैस्टोडा ये चाहे लिवर फ्लूक लिवर में रह रहा होता है, शीप्स के लिवर में रहता है, वहाँ से अटैच रहता है, तो ये एंडो पैरासाइट भी होता है। और बहुत सारे और दूसरी एग्जाम्पल भी जो एक्टो पैरासाइट भी होते हैं। अच्छा, कैस्टोडा रिबन लाइक होता है, इसका मतलब है ये ribbon like organism exclusively endo parasite, सारे के सारे एंडो पैरासाइट्स ही होते हैं, जैसे टीनिया सेजिनेटा एंडो पैरासाइट है और आसानी के साथ बहुत ज़्यादा रैपिडली फूड को इनटेक कर रहे होते हैं ऑर्गेनिज्म से, ठीक है बच्चों। अच्छा, यहाँ पर हमारा ये जो फाइलम था phylum Platyhelminthes वो एंड हो गया। अब होपफुली आज की वीडियो में आज की वीडियो में सारी चीज़ें अब पूरे सारे पॉइंट्स आपको क्लियर हो गए होंगे और ये वीडियो भी अच्छी तरह से प्रॉपरली समझ में आ गया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करो और जो भी आपकी सजेशन है, जो भी आपका रिव्यू है इस वीडियो के बारे में, वो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताओ और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करो और अपने दोस्तों के साथ भी ये वीडियो शेयर करो ताकि ऐसे स्टूडेंट्स जो कि स्पेसिफ़िकली जिन जो किसी एकेडमी में एनरोल्ड नहीं है, आ, अब उनकी डिफरेंट वजूहात की वजह से, जैसे कि हो सकता है वो उनके लिए अफोर्डेबल ना हो, तो उनको इस तरह से कुछ हेल्प मिल जाएगी। क्योंकि अगर बुक पढ़ने से ही सब कुछ हो जाता तो टीचर की तो ज़रूरत ही नहीं थी, बुक तो सबके पास अवेलेबल होती है, सही है। तो बुक को समझना भी ज़रूरी होता है, तो उनके लिए ये सम, समझने का बहुत बेहतरीन वे है। ताकि मेरी पूरी कोशिश ये है कि biology को जितनी अच्छी से अच्छी तरह और ज़्यादा से ज़्यादा समझा सकूँ, सही है। अभी तो हमारी Kingdom Animilia की सीरीज़ है, जैसे ही ये एंड होती है आज मतलब सारे वीडियोज़ इसके अपलोड होते हैं, तो इसके बाद हम दूसरे सेक्शन की तरफ भी मूव करेंगे, जेनेटिक्स को पढ़ेंगे और उसके अलावा अदर फिजियोलॉजिकल ट्रांसपोर्टेशन को पढ़ेंगे और भी डिफरेंट टॉपिक्स को हमने पढ़ना है। किंगडम प्लांटी भी पढ़ना है, सही है। कुछ शॉर्ट ट्रिक्स भी बताने हैं, पास्ट पेपर सॉल्व करवाने हैं, बहुत सारे काम आ, मैंने करने हैं। तो मेरी तरफ से पूरी एफर्ट्स है, बस आपसे रिक्वेस्ट इतनी है कि वीडियो को शेयर करो और स्टार्ट से एंड तक देखा करो और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर करो, वीडियो को लाइक करो। Thank you so much students. मैं आपका टीचर डॉक्टर मोहम्मद हबीब अमीन। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी, जब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।